आदेने अदेग जी हमारे विपश्च के मित्रों के फित्रत में ही अविश्वाद भरा पड़ा है हमने लाल के लिए से स्वच्छ भारत अभियान के आवान किया लेकिन उन्होंने हमेशा अविश्वाद जिताया कैसे हो सकता है गांदी जी भी आके गए करके कहके गए क्या हुआ अब स्वच्छता कैसे हो सकती है अब इस बास भरही हूँ इनकी सोच है हमने मा बेटी को खुले में सौच से मुक्त करने के लिए उस मजबूरी से मुक्त होने के लिए सौचाले जैसी जरुवत पर जोड दिया और तब यह कहने क्या लान के लिए से ऐसे भी शे बोले जाते क्या क्या ये देश की प्रात्मिक्ता होती है क्या हमने जब जंदन खाते खोलने की बात की तब भी यही बात मेरा शे की क्या होता है जंदन खाता है उनके हाथ में पैसे कहा है उनका जेब में क्या पढ़ा है क्या लेके आएंगे क्या करेंगे हमने योग की बात की हमने आयुरुवेट की बात की हमने उसको बढ़ावाद देनी की बात की तो उसका भी मखोल उड़ाया गया हमने स्टार्ट अप इंडिया की चर्चा की तो उन्होंने उसके लिए भी नरासा पहलाई स्टार्ट अप तो कुछ हो जी नहीं सकता है हमने डिजेटन इंडिया की बात कही तो बड़े बड़े विद्वान लोगों ने क्या पाशन किये हिंदुतान के लोग तो अपड़ है हिंदुतान के मोबाइल चलाना भी नहीं आता है हिंदुतान के लोग कहां से डिसिटल करेंगे आज आज डिसिटल इंडिया बेस आगे है हमने मेकिन इंडिया की बात कही जह जहां गये वहां मेकिन इंडिया का मैजाग उडाया को माधनी अद्धिक जी कोंगरेस पार्टी और उनके दोस्तों का इत्यास रहा है कि उन्हें भारत पर भारत के सामर्थ पर कभी भी बरोसा नहीं रहा है और ये विश्वास किस पर करते थे मैं ज़राज सदन को याद दिलाना चाहता हूँ पाकिस्तान सीमा पर हमले करता था हमारे हाँ आए दिल आतंकवाजी भेच जाता था और उसके बाद पाकिस्तान हाथ उपर करके मुकर जाता था भाग जाता था बोले हमारी तो कोई जिम्मा लेने को तयार नहीं होता था और इनका पाकिस्तान से ऐसा प्रेम था वो तुरंट पाकिस्तान की बातों पर विश्वास कर लेते थे पाकिस्तान कहता था कि आगतों की हमले होते रहेंगे और बात्चीत भी होती रहेगी इन्हें यहां तक कहते हैं पाकिस्तान कह रहा है तो सही कहता होगा यह इनकी सोच रही है कश्मीर आतंगवाद की आग में दिन रात सुलग रहा था जलता था लेकिन कॉंगरेस सरकार का का काम कश्मीर के आम नागरिकों पर विश्वास नहीं था बेविश्वास करते थे हुरियत पर बेविश्वास करते थे अलगबादियों के पर बेविश्वास उन लोगों पर करते थे जो पाकिस्तान का जंडा ले करके चलते थे भारत ने भारत ने आतंगबाद पर सर्जिकल स्ट्राइक किया भारत ने एर स्ट्राइक किया इनको भारत की सेना पर भरोसा नहीं था उनको दुश्मन के दावों पर भरोसा था ये इनके प्रहुत्य जीने है अध्यक्स महुद है आज दुनिया में कोई भी भारत के लिए अब सब्द बोलता है तो इने उस पर तुरंट विश्वास हो जाता है तुरंट उसको कैच कर लेते हैं ऐसा मेगनेटिक पावर है कि भारत खिदाब हर चीजे तुरंट पकड़ लेते हैं जैसे कोई विदेशी एजनसी कहती है कि भुखमरी का सामना कर रहा कोई कई देश भारत से बहतर है ऐसा जूठी बात आएगी तो भी पकड़ लेते हैं और हिंदुस्तान में प्रचार करना शुरू करते हैं प्रेस कोंपर्स कर देते हैं भारत को बदनाम करने में क्या मजा आता है दुनिया में कोई भी ऐसी बेतु की बातों को मिट्टी के धेले जिसी जिसी ये मतना हो ऐसी बातों को तवज्जु देना ये कॉंग्रेस की फित्रत रही है और तुरंथ उसका भारत में एंप्लिफाय करना प्रतार करना पूरी कोई सिट्रिम लग जाती है कोरोना में के महामारी आई भारत के वाई गयानिकों ने मेडिन इंडिया वैक्सिन बनाया उन्हें भारत के वैक्सिन पर भरोसा नहीं उनको भारत के वैक्सिन पर भरोसा नहीं विजेशी वैक्सिन पर भरोसा ये इनकी सोच रही